शौक बड़ी चीज है। शौक ना हो तो जिंदगी बेजार और बेजान हो जाती है। लेकिन जब इसी शौक पर हुनर का रंग चढ़ता है तो जिंदगी के साथ साथ पूरी कायनात खूबसूरत हो जाती है। वैसे ही जैसे जब रांची के उत्तम के शौक को हुनर का साथ मिला तो उन्होंने लॉकडाउन के खाली वक्त को तराश कर वो करिश्मा कर दिखाया, जिसके लोग दीवाने हो रहे हैं।
ये लॉकडाउन जो शुरू हुआ तो उसमें बहुत ज़्यादा समय मिला। तो उसी समय हम सोचे कि अपना जो शौक़ जो दबा हुआ है, उसका कोई एक यूटिलाइज समय का यूटिलाइज किया जाए और उसमें हम लॉकडाउन के समय में हम ये करना शुरू किए। सारा बागान हम कबाड़ से ही सजा दिए हाँ और देखने में भी अच्छा लग रहा है। कुछ पेंटिंग वगैरह सब में कर दिए हैं तो कबाड़ खूबसूरत लग रहा है।
उत्तम के शौक में वन्य जीवों के लिए अथाह प्रेम है तो पर्यावरण को लेकर गहरी चिंता भी। टूटे फूटे डब्बों पर उन्होंने वन्य जीवों की ऐसी शक्ल दी है कि लगता है कि अभी बोल पड़ेंगे।
एक संदेश देने का कोशिश कर रहे हैं कि भाई इसको भी आपको देखना है, जंगल झाड़ सब सही सलामत रहे, पर्यावरण स्वस्थ रहे हाँ आदमी स्वस्थ रहेंगे।
पशु पक्षी।
हाँ ये इसी सब का कोशिश है।
उत्तम ने जब पूरे मोहल्ले का कबाड़ अपने घर पर इकट्ठा करना शुरू किया तो परिवार वालों की चिंता जायज थी और एक बारगी तो वे इसे उत्तम का पागलपन समझ बैठे। हालाँकि अब वे अपने खूबसूरत बगीचे को देखकर इतराते हैं।
ये चिंता हो रहा था कि इतना कबाड़ ले आ रहे हैं, अब क्या होगा? घर में इतना कबाड़ लेके आ रहे हैं तो फिर धीरे धीरे जब ये बनाने लगे तो देख कर के बहुत अच्छा लगा और पड़ोसी भी दो चार बोतल दे के बोले कि हमारा भी बनवा दीजिए। तो वो उन लोग का बात सुन करके बहुत ही खुशी लगा।
शौक मनुष्य का जन्मजात गुण है और हर एक व्यक्ति के भीतर कोई न कोई शौक दबा होता है, लेकिन वक्त के साथ जो अपने शौक को मरने नहीं देता उसके कारनामे भी अमर हो जाते हैं। रांची से अवधेश गौतम की रिपोर्ट।